हेलो फ्रेंड्स, सीजनल वेजिटेबल पर पेस्ट के अटैक को और organic pesticide से दूर करें। उसको बताने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन पहले मिल जाए। आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। मेरे किचन गार्डन में घरेलू यूज़ के लिए सब्ज़ियाँ वेजिटेबल लगाई हुई हैं, उन पर लीव्स के रंग के कीड़े ने अटैक किया है। ये आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल लीव्स के आकार का कीड़ा है जिसने अटैक किया हुआ है और वो फ्रूट को भी खा रहा है। उस पर मैं organic pesticide का इस्तेमाल करूँगी। ये organic pesticide वुड ऐश है। वुड ऐश लाइम और ऐश लाइम और पोटाशियम का अच्छा स्रोत है। इससे इसमें और भी बहुत से एलिमेंट्स होते हैं जिनकी हमारे प्लांट्स को ज़रूरत होती है। वुड ऐश को हमेशा शाम के समय यानी इवनिंग में यूज़ करें ताकि हमारे प्लांट्स पर ये सारी रात चिपके रहें और कीड़ों को सफोकेशन होने लगती है और वो मर जाते हैं। वुड ऐश के लिए सबसे ज़रूरी पॉइंट है कि आपको इसको इवनिंग में छिड़काव करें। जैसे अब हमारी यहाँ बिल्कुल शाम हो चुकी है, इवनिंग में आप इसका स्प्रिंकल कर दें लीव्स पर। और सबसे ज़रूरी पॉइंट है, एक तो आप इवनिंग में इसका छिड़काव करें, इसको हमेशा स्प्रिंकल ही करें जैसे अब मैंने अपने प्लांट्स पर किए हैं। अगर आप प्लांट्स के आसपास डालना चाहते हैं तो इसको किसी डीकम्पोस्ट हो चुके फर्टिलाइज़र में मिक्स करके ही सॉइल में डालें। गीला होने पर ये वुड ऐश है जो ये गीला होने पर सॉल्ट और लाइम को प्रोड्यूस करेगा। ये अगर किसी भी फर्टिलाइज़र के साथ मिक्स होता है तो सॉल्ट और लाइम की मात्रा थोड़ी हो, कम हो जाती है और अगर ये ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस करता है हमारा वुड ऐश तो हमारे प्लांट्स जल जाएंगे। इसका यूज़ करने का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि हमारी सॉइल का ये पीएच लेवल भी बढ़ा देता है और सॉइल को एसिडिक होने नहीं देता, इसलिए वुड ऐश को एसिडिक प्लांट्स में ना ही डालें। तो
ये भिंडी है, इसको भी लीव्स के उसने कीड़े ने खाया हुआ है। इस पर भी हम ये वुड ऐश का स्प्रिंकल कर देंगे। और मैं अपने व्यूवर्स को, फ्रेंड्स को ये बताना चाहूँगी, जो खेती करते हैं, फार्मर हैं, वो ऑनियन पे ऑनियन पे ज़रूर वुड ऐश का यूज़ करें। और एक बात मैं यहाँ पे और बताऊँगी, जो ये वुड ऐश है, ये वुड ऐश है, ये बिल्कुल मोनो जो फर्टिलाइज़र है, पेस्टिसाइड है सॉरी, उसका जो यूज़ करते हैं उसके बिल्कुल इक्वल है, बराबर है, उससे भी ज़्यादा कारगर है ये वुड ऐश और बिल्कुल मुफ्त और बिल्कुल सस्ता साधन है। और इसका मैं रिजल्ट भी दिखाऊंगी, लोबिया और भिंडी और जो भी मेरे सीजनल वेजिटेबल्स लगी हुई हैं।
ये भिंडी जो मैंने वुड ऐश छिड़का था, अब आप देख रहे हैं इसका रिजल्ट। भिंडी के बाद अब आपको मैं ये लोबिया की फली दिखा रही हूँ। इस पर भी मैंने वुड ऐश छिड़का था। आपने वुड ऐश के अब रिजल्ट देखे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट निकलते हैं। आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को यूज़ करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन भी दबा दें। मैं किसी और नए टॉपिक के साथ आपके समक्ष फिर आऊँगी। Okay, bye, thanks.